11th मैंने भी वेस्ट करी थी, मैंने आपको बताया कि 11th मैंने भी वेस्ट करी थी, ना जानते हुए हमने भी 11वीं वेस्ट करी, कुछ रिकॉल ही नहीं होता था 12वीं के एंड पर। लेकिन बात होती है जब आप जाग जाए ना, उसके बाद आप मुड़ के ना देखें कि आपने क्या लॉस करा है। रोना पीटना बंद कर दीजिए, पहली बात। अगर आप रो पीट रहे हैं ना तो आपको कोई भी बरगला जाएगा, ये कर ले इससे हो जाएगा, तू वो करने लगेगा, ये कर ले इससे हो जाएगा, फिर डायरेक्शन चेंज करके वो करोगे। तरीका सिंपल है, बार बार बोल रहा हूं, तरीका बहुत सिंपल है, चुपचाप पढ़ाई करो। नहीं ट्रस्ट होता कि सर ये तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है, कोई नहीं, फिर भी पढ़ ले भाई, फिर भी पढ़ ले, एक्सपीरियंस कुछ तो थोड़ा सा बड़ा होना, थोड़ा बड़ा भाई मान के पढ़ ले, बस मैं लिटरली बता रहा हूँ, उसको पढ़ ले, एग्जाम वाले दिन देखेंगे। अभी कुछ बच्चों के साथ मिल ही रहे थे, इंटरव्यू भी हो रहा था, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे मिले हैं। आप सभी लोगों को उनका एक्सपीरियंस शेयर करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रीजन बीइंग, जो आप सभी लोगों के अंदर डाउट्स एंड कॉम्प्लेक्सिटीज रहती हैं उसको क्लैरिटी लाना, वो आप हम चाहे जितनी बार बोल लें, मैं बोल लूं, सर्वेश सर बोल लें, शिवम सर बोल लें, सचिन सर बोल लें, एमएसएम सर बोल लें, एक्चुअली में किस तरीके से तैयारी करनी है मैंने आपको क्या बताया। जो भी आप बच्चा, आपको वो चीज सीखनी है, जबरदस्ती अपने आप को कॉम्प्लिकेट नहीं करना है, जो आपको पढ़ाया जा रहा है सिर्फ उसको आराम आराम से पढ़ते रहिए। अब देखना, मैं हमेशा कहता हूं स्टेप तरीके से ना अपनी तैयारी करनी चाहिए, सारी जान आपको अभी लगानी है कंसिस्टेंट वे में। इसमें बहुत सारे बच्चे अभी भी होंगे, देखो मैं हर क्लास में आपको मोटिवेट करने की जरूरत पड़ती है। रीजन बीइंग आप छोटे बच्चे हैं, आप अभी भावनाओं में बहने वाले बच्चे हैं, अभी भावनाएं रहेंगी कि भाई कि मैं पढ़ूंगा तो पूरी शरीर खराब करके पढ़ लोगे, मन नहीं कर रहा है तो 10 दिन तक पढ़ोगे भी नहीं, और दूसरा कोई बोलेगा तो उसकी सुनोगे भी नहीं। जो बच्चा बिल्कुल अपने आप को शांत दिमाग से पढ़ता चला जाएगा ना, उसका सिलेक्शन बहुत आसान से, बहुत आसान से। अब वो आपका डिसीजन है कि आप अपने लिए डाउट बनाते हैं, कॉम्प्लेक्स क्रिएट करते हैं या नहीं करते हैं, वो सब आपका डिसीजन होता है। हमारा कर्तव्य पढ़ाने का है, समझाने का है, आपके साथ खड़े होने का है, वो हम लोग भरपूर निभाएंगे अपना काम, बस आपको अपने लिए खड़ा होना पड़ेगा। और अगर आपको ये लग रहा हो कि आपकी 11th waste होने से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ये भी आप बहुत बड़े बेवकूफ हो जाओ। 11th मैंने भी वेस्ट करी थी, मैंने आपको बताया कि 11th मैंने भी वेस्ट करी थी, लेकिन बात होती है जब आप जाग जाए ना, उसके बाद आप मुड़ के ना देखें कि आपने क्या लॉस करा है। बस बात ये हो कि अब हमें पॉजिटिव निकालना है अपनी लाइफ से, एटीट्यूड की बात है ना। ना जानते हुए हमने भी 11वीं वेस्ट करी, पढ़ा है लेकिन कुछ रिकॉल ही नहीं होता था 12वीं के एंड पर। लेकिन जब समझ आया कि नहीं यार करना है, तो उसके बाद मुड़ के नहीं देखा कि भाई कितना नुकसान करके आए थे। उसके बाद ये था यहां से कितना बना के ले जाएंगे वही हमारे लिए है बस। और मैं अब लिटरली बता रहा हूं, जो बच्चा रैंकर होता है ना, सबसे ऊपर वाली रैंकर्स की बात करें, वो कभी भी दूसरे